नमस्कार मित्रों, जय माता दी। मित्रों, हिंदू धर्म में भगवान सूर्यदेव को अर्घ देने और पूजा आदि का विशेष महत्व बताया गया है। सूर्यदेव को स्वास्थ्य, पिता और आत्मा का कारक माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्यदेव को अर्घ देने से सभी तरह के कष्टों से छुटकारा मिलता है। अगर किसी के जातक की कुंडली में सूर्य कमजोर स्थिति में है तो सिर्फ जल चढ़ाकर भी सूर्य को मजबूत किया जा सकता है। शास्त्रों में भी यह नियमित रूप से भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने का विशेष महत्व बताया गया है। लेकिन सूर्यदेव को जल चढ़ाने से पहले उसके कुछ नियम के बारे में जान लेना बेहद ही जरूरी होता है। और ऐसे में आप लोगों को सूर्य को जल देते समय एक चीज आप अपने लोटे में या जिस भी पात्र में आप भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाते हैं तो आप अपने पात्र में एक यह चीज जरूर डाल लें। मित्रों, सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय कुछ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। नियमों के पालन के साथ ही अगर आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो माता लक्ष्मी जी की कृपा होती है। अब आइए जानते हैं जल चढ़ाने के नियमों के बारे में। भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाने के लिए ब्रह्मा मुहूर्त में उठकर स्नान करें। स्नान के बाद साफ और धुले हुए कपड़े को ही धारण करें। ऐसी मान्यता है कि नियमित रूप से भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाने से जीवन में कभी भी धन की समस्या नहीं रहती है। संभव हो तो उगते हुए सूर्य को जल चढ़ाएं। उगते हुए सूर्य को जल देने से खास फलों की प्राप्ति होती है। ऐसी मान्यता है कि सुबह के समय सूर्य की निकलने वाली किरणें शरीर के कष्ट को दूर करती हैं, इसलिए रोगों से मुक्ति के लिए उगते हुए सूर्य को जल चढ़ाना बेहद ही शुभ फलदायी होता है। सूर्यदेव को जल का अर्घ अर्पित करने के बाद तीन प्रक्रिया अवश्य करें और इसके बाद धरती के पैर को छूकर ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। सूर्य को अर्घ देते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपके दोनों हाथ सिर के ऊपर हों। इतना ही नहीं, सूर्यदेव को जल अर्पित करने से नवग्रह की प्राप्ति होती है। मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखें कि लाल कपड़े पहनकर सूर्यदेव को जल देना बहुत ही शुभ होता है। जल अर्पित करने के बाद धूप, अगरबत्ती आदि से भगवान की पूजा करें। अर्घ देते समय जल में रोली या फिर लाल चंदन या फिर लाल फूल आप अवश्य डाल लें। ज्योतिषों की माने तो सूर्यदेव को जल हमेशा सुबह के समय देना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। अगर सूर्य के दर्शन नहीं हो रहे हैं तो जहां आप खड़े हैं वहीं उनका नाम लेकर जल को अर्पित कर देने से लाभ भी मिलता है। इस दौरान आप ओम आदित्य नमः मंत्र या ओम घृणि सूर्याय नमः मंत्र का जाप करना भी फलदायी होता है। Surya Dev को जल अर्पित करने से समय ध्यान रखें कि पूर्व मुख दिशा की ओर हो और पूर्व दिशा की ओर सूर्य नजर न आने पर दूसरी दिशा जहां वह दिख रहे हैं उन्हीं की ओर मुख करके आप अर्घ दें। ऐसे में भगवान सूर्यदेव आप लोगों को बहुत ही प्रसन्न होते हैं और आप लोगों के जीवन की सभी प्रकार के कष्टों को, सभी प्रकार के समस्याओं को हमेशा ही दूर करते हैं और आप लोगों के जीवन में सुख समृद्धि और धन की प्राप्ति करवाते हैं। मित्रों, आप लोगों को बता दें कि भगवान सूर्यदेव को जब भी आप जल समर्पित करें तो उसमें जल चढ़ाने से पहले आप कुछ इस प्रकार से लाल फूल, कुमकुम और चावल डालकर ही जल चढ़ाएं। सूर्य को अर्घ देते समय जल गिरती धारा के साथ सूर्य की किरणों को अवश्य देखें। सूर्य को पूर्व दिशा की ओर मुख करके ही जल को अर्पित करें। ध्यान रखें कि पानी आपके पैरों पर न पहुंचे। जल चढ़ाते समय सूर्य मंत्र का जाप करना बेहद ही शुभ फलदायी होता है। ऐसे में भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय आप यह गलतियां बिल्कुल भी ना करें। सूर्य को जल चढ़ाने का सबसे अच्छा समय सुबह का होता है। जल चढ़ाते समय जूते चप्पल नहीं पहने। सूर्य को नंगे पांव जल अर्पित करें। जल चढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपके पैरों में जल न आ जाए और इन बातों का ध्यान न रखना अशुभ फलों की प्राप्ति करवाता है। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को आत्मा का कारक बताया गया है, इसलिए आत्मशुद्धि और आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए नियमित रूप से सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। नियमित रूप से भगवान सूर्य को जल देने से शरीर ऊर्जावान बनी रहती है। यदि आप नौकरी में परेशानी का सामना कर रहे हैं तो नियमित रूप से भगवान सूर्यदेव को जल देने से अधिकारियों की मदद से आप लोगों के जीवन में नौकरी में पा रही सभी प्रकार के कष्ट दूर होती हैं, परेशानियां दूर होती हैं। सूर्य को जल देने के लिए तांबे के बर्तन का प्रयोग करना उत्तम होता है। सूर्य को जल चढ़ाने से पहले जल में चुटकी भर रोली और लाल फूल लेकर जल चढ़ाएं। सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय ओम सूर्याय नमः का 11 बार आप कम से कम जाप अवश्य करें, क्योंकि भगवान सूर्यदेव बहुत ही प्रभावशाली देव हैं, जो कि जीवन में मनुष्यों के सारे कष्टों को दूर करने के साथ-साथ आप लोगों के जीवन में सफलता को प्राप्त करवाने में आपकी सहायता देते हैं। ऐसे में आप स्नान आदि करने के बाद भगवान सूर्यदेव को एक लोटा जल जरूर अर्पित करें। भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने के लिए स्नान के बाद तांबे के पात्र में सूर्य को अर्घ दें और आप भगवान सूर्यदेव से अर्घ देने के बाद धूप अगरबत्ती दिखाने के बाद आप भगवान Surya Dev के सामने घुटनों पर बैठकर भगवान सूर्यदेव से मांगी गई सारी की सारी इच्छाएं, सारी मनोकामनाएं जो भी आपके लिए या आपके भविष्य के लिए अच्छी हो, वो सारी की सारी मनोकामनाएं भगवान सूर्यदेव जरूर पूरी करते हैं और आप लोगों के जीवन के कष्टों को दूर करते हैं और आप लोगों के लिए लाभकारी समस्याओं, लाभकारी परिणामों की प्राप्ति भी करवाते हैं। मित्रों, अगर हो सके तो आप भगवान सूर्यदेव को जल लाल कपड़े पहनकर ही दें, क्योंकि लाल कपड़ा भगवान सूर्यदेव को बेहद ही प्रिय है और लाल कपड़ा में भगवान सूर्यदेव को जल देना बहुत ही शुभ होता है। और जल अर्पित करने के बाद आप भगवान की पूजा उपासना जरूर करें। भगवान सूर्यदेव आप लोगों के जीवन की सभी मनोकामनाओं को, सारी इच्छाओं को, सारी समस्याओं को और जितने भी आपके कष्ट हैं उन सभी को दूर करके आपको सुखी संपन्नता प्रदान करने वाले हैं। मित्रों, आप लोगों को बल, तेज, पराक्रम, यश और उत्साह भी भगवान सूर्यदेव बढ़ाते हैं। आसन पर खड़े हो तांबे के पात्र में आप जल दें और उसी जल में हो सके तो मिश्री भी मिलाएं। कहा जाता है कि भगवान सूर्य को मीठा जल चढ़ाने से जन्म कुंडली के दूषित मंगल का उपचार हो जाता है। मंगल शुभ तो उसकी शुभता में वृद्धि होती है। जैसे ही पूर्व दिशा में सूर्य गमन से पहले नारंगी किरणें प्रफुल्लित होती हैं, आप दोनों हाथों से तांबे के पात्र को पकड़कर इस तरह जल चढ़ाएं कि सूर्य जल चढ़ाती धार से दिखाई दे। प्रातःकाल का सूर्य कोमल होता है और उसे सीधे आंखें से देखना आंखों की ज्योति बढ़ाती है। सूर्य को जल धीमे धीमे इस तरह चढ़ाएं कि जलधारा आसन पर आ गिरे, न कि जमीन पर। जमीन पर जलधारा गिरने से जल में समाहित होती है। सूर्य ऊर्जा धरती में चली जाएगी और सूर्य को अर्घ देना संपूर्ण लाभ आप नहीं ले पाएंगे। आप लोगों को अर्घ देते समय भगवान सूर्यदेव के मंत्रों का उच्चारण करना जरूरी होता है। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः, जय सूर्यदेव अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।